आइसेसी वंडे विशुकप 2023 की सुरुवाद 5 अक्टूबर से होने जा रहे 12 साल बाद टीम इंडिया को आइसीसी के इस इवेंट की मेजबानी मिले आखरी बार 2011 में यहां वंडे विशुकप खेला गया दो जिसमें टीम इंडिया चैंपियन वानी थी ऐसे में एक और फिर से इतिहास दोहराने का मौका है हाला कि रोहित सर्मा की अगवाई में टीम इंडिया को वैसा ही कमाल दिखाना होगा जैसा कि 2011 में मेहंदर सिंग धोनी की कत्पानी में होगा था आइसेसी विशुकप 2011 में टीम इंडिया की शुरुआत धमाकेदार हुई था पहले मैच में टीम इंडिया ने बांगलादेश को घराया था इस मैच में विरिंदर सहवाग और इराट कोहली ने शतक थोगा दूसरे मैच में टीम इंडिया की टककर खिताबी जीत की प्रवल तावेदारों में से एक इंगलेंड से यह मकाबला बैंगलूरू के एम चिन्ना स्वामी स्टेडिया में खेला गया बारत और इंगलेंड दोनों ही टीमों की तरफ से इस मैच में खूब धूम दड़ाका हूँ और सचिन ने बहतरीन शतक लगा कर दर्सकों को जूमने पर मजबूर कर दिया लेकिन इस मैच का अंत ऐसा हुआ जिससे सब की सांसे रुक्सी गई थी इंगलेंड के खिलाफ इस मैच में महिंदर सिंग धूनी ने टॉस जीतने के बाद पहले बल्लेबाजी का फैसला लिया टीम इंडिया के लिए विरंदर सहवाग और सचिन ने पारी की शुरुवात की थी दोनों ही खिलारी शांदार ले में लग रहे थी लेकिन सहवाग कट सौट खेलने के प्रियास में विकेट कीपर के हांथों कैच आउड हो हाला कि उस दिन मैच में दिन सचिन का थी सचिन ने लगतार इंग्लेंड के गेनवाजों की खवर ली और उन्होंने 115 गेन में 120 रन बनाए इस दोरान उन्होंने दस चोके और पांच छके भी लगाए उनको गौतम गंभीर से भी बहतरीन साथ मेला गंभीर ने 61 गेन में 51 रन बनाकर पविलियन वापस लोट गंभीर के आउट होने के बाद युवराज सिंग ने मोर्चा समाल ले आता आखिर के ओबरों में युवराज ने तावर तोर बल्लेवाजी करते हुए 50 गेन में 58 रन ठोक दिये वहीं धोनी ने 25 गेन में 31 रन बनाए इस तरह टीम इंडिया ने उनन 4.5 ओबर में 338 रन का विशाल स दोनों ने अपना तावर तोर अंदाज दिखाया लेकिन इस बीच पिटर्सन ने सीधा सौट खेला जिसे मुनाफ पटेल ने अपनी ही गेनवाजी पर दूसरे प्रियास में लपक कर टीम इंडिया को पहनी सफलता दिलाए इसके बाद जॉनाथन ट्रॉट भी जल्दी ही आउट होगे लेकिन इयान बेल ने स्ट्रॉस के साथ मिलकर खूटा गार लिया इस बीच इस ट्रॉस ने अपना पहला शतक पूरा किया जबकि इयान ने अपना पचासा इयान भेर टीम इंडिया के लिए खतरनाक साबित हो रहे थे लेकिन जहिर खान ने उन्हें विराट क बोली के आँ तो कैच आउट कराकर टीम इंडिया को फिर से मैच में वापस ला दिया हाला कि भारत के लिए भी खतरा टला नहीं थी एंड्रॉस ने इस मैच में 150 रन के आकरे को पार कर लिया मैच अपने अंतिम चरण में पहुंच चुका था दर्शकों की सासे थमसी गई थी इस बीच जहिर खान के सटी की यॉरकर पर स्ट्रॉस आउट हो गए और भारतिय समर्थकों में फुर्शी की लहर से दौर गए टीम इंडिया को अब जीत के लिए टेलेंडर्स को आउट कर दा गेलवाजों ने भरपूर कोजिस की लेकिन ग्रिम स्वान ने 9 गेन में 15 रनों की पारी खेल कर मैच को टाय करा लिए हलाकि दोनों में से किसी भी टीम को भार तो नहीं मिली लेकिन भारतिये खेमे को अच्छे से पता था कि उनसे चूक हो गए इस मुकाबले में दोनों टीमों को मिला कर कुल 676 रन बने 2 शतक और 3 अर्ध शतक लेकिन नतीजा किसी के पक्ष में नहीं आरे यही कारण है कि भारत और इंग्लेंड के बीच इस मुकाबले को विश्यकप का सबसे रोमांचक मैच भी कहा जाए इस वीडियो में फिलाहाल इतना ही खेल से जुड़ी अन्निक खबरों के लिए बने रहे हमारे यानि एन्विटी स्पोर्ट्स के स झाल